गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में भारत का पाश्चात्य विश्व के साथ व्यापारिक संबंध कैसा था इसके बारे में जानेंगे। तो देखिएगा, पिछले वाले वीडियो में हमने भारत रोम का जो व्यापारिक संबंध था उसके बारे में जानकारी प्राप्त की थी। तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। सॉरी, तो चलिए पढ़ते हैं भारत का पाश्चात्य विश्व के साथ व्यापारिक संबंध कैसा था। व्यापार तथा वाणिज्य भारत के आर्थिक जीवन का प्रमुख तत्व रहा है। वस्तुतः ये वहाँ के निवासियों की समृद्धि का प्रधान कारण था। अत्यंत प्राचीन काल से ही यहाँ निवासियों ने व्यापार वाणिज्य के क्षेत्र में गहरी दिलचस्पी दिखाई। राज्य की ओर से भी व्यापारियों को पर्याप्त प्रोत्साहन एवं संरक्षण प्रदान किया गया। परिणाम स्वरूप यहाँ का आंतरिक एवं बाह्य दोनों ही व्यापार विकसित हुआ। जहाँ विश्व के अन्य देशों के साथ भारत का संबंध सांस्कृतिक एवं राजनीतिक था, वहाँ पश्चिमी विश्व के साथ यह प्रधानतः व्यापार परक था। भारत के पश्चिमी देशों के साथ व्यापारिक संबंधों की प्राचीनता प्रागैतिहासिक युग तक जाती है और प्रागैतिहासिक युग के बारे में हम पहले पढ़ भी चुके हैं। ओके, पता चलता है कि सिन्धु सभ्यता के निवासियों का मेसोपोटामिया की सुमेरियन सभ्यता के निवासियों के साथ घनिष्ठ व्यापारिक संबंध था। उर, किस, लगश, निपुर, तेल, असमर, टेपे, गावरा, हम्मा आदि मेसोपोटामियन नगरों से लगभग एक दर्जन सैंधव मुहरें प्राप्त होती हैं, जो व्यापारिक प्रसंग में वहां पहुंचाई गई थी। मुहरों के अलावा सोने, चांदी तथा तांबे के आभूषण, करके, तन के मनके, मोती, हाथीदांत के कंघे, मिट्टी के विभिन्न प्रकार के बर्तन, लकड़ी की वस्तुएं आदि भी मेसोपोटामियन नगरों से मिलती हैं। वे वहां के बाजारों में बिक्री के निमित्त व्यापारियों द्वारा ले जाई जाती थी तथा वहां से मिस्र, अनातोलिया, क्रीट आदि देशों को जाती थी। बेहरीन द्वीप की खुदाई में मिले सैंधव सभ्यता के कुछ अवशेषों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि यहाँ के व्यापारी सिंधु तथा मेसोपोटामिया के व्यापारियों के मध्य बिचौलियों का काम किया करते थे। दूसरी ओर सुमेरियन शासन शासक सारगोन, जो तेईस सौ इकहत्तर से तेईस सौ सोलह ईसा पूर्व में शासक था, के समय के कुछ लेखों से पता चलता है कि उर तथा अन्य नगरों के व्यापारियों व्यापारियों का मेलुहा के व्यापारियों के साथ संबंध था तथा वे वहां से आबूस तथा अन्य इमारती लकड़ियां, सोना, चांदी, तांबा, लाजा लाजवर्द, माणिक्य के मनके, हाथी दांत की बनी रंगीन कंघी, पशु पक्षी आभूषण, अंजन, मोती आदि वस्तुएं मंगाते थे। मेलुहा का समीकरण सिंध प्रदेश अथवा इसमें स्थित मोहनजोदड़ो से किया जाता है।
इस प्रकार स्पष्ट हो जाता है कि सैंधव सभ्यता के समय में ही भारत का पश्चिमी जगत के साथ व्यापारिक संबंध न केवल स्थापित हो चुका था, अपितु यह अत्यंत विकसित भी था। यह व्यापार मुख्यतः जलमार्ग से होता था। लोथल उस काल का प्रसिद्ध समुद्री बंदरगाह था, जैसा कि वहाँ से प्राप्त गोदीबाड़ा से स्पष्ट उल्लेख स्पष्ट होता है। ठीक है, तो गोदीबाड़ा को Dock-Yard भी कहा गया है। वैदिक युग में भी पश्चिमी जगत के साथ व्यापारिक संबंध चलता रहा। भारत के व्यापारी फारस की खाड़ी तक जाते थे तथा वहाँ वस्तुओं का क्रय विक्रय किया करते थे। इस काल में सिंधु प्रदेश में उत्तम कोटि के वस्त्रों का निर्माण होता था। तो वैदिक काल के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं। ऋग्वेद से सूचित होता है कि सिंधु प्रदेश के पानीदार घोड़े, शक्तिशाली रथ तथा ऊनी वस्त्र, हाथी दांत की वस्तुएँ, रत्न तथा सुगंधित द्रव्य भारत से पश्चिमी देशों को भेजे जाते थे। ये वस्तुएँ वहाँ काफ़ी लोकप्रिय थी। ऋग्वेद के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं। तो बौद्ध साहित्य और बौद्ध साहित्य के बारे में भी आपको मैं पहले पढ़ा चुकी हूँ, वहाँ पे आप देखिएगा अच्छे से। बौद्ध साहित्य से पता चलता है कि भारत तथा पश्चिमी देशों के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संबंध था। पश्चिमी भारत में इस समय सोपारा तथा भृगुकच्छ प्रसिद्ध बंदरगाह थे, जहां विभिन्न देशों के व्यापारी अपने जहाज़ों में माल भरकर लाते तथा ले जाते थे। बाबेरू जातक से पता चलता है कि भारतीय व्यापारी बेबीलोन में कौवे तथा मोर की बिक्री करते थे। जातक ग्रंथों में कई स्थानों पर व्यापारियों द्वारा समुद्री यात्रा करने तथा कभी-कभी जहाज़ों के दुर्घटनाग्रस्त होने के उल्लेख हैं। क्लासिकल लेखकों के विवरण भी भारत तथा पश्चिमी देशों के व्यापारी के बीच व्यापारिक संबंधों की पुष्टि करते हैं। ईसा पूर्व छठी शताब्दी के मध्य साइरस महान के नेतृत्व में ईरान में हखामनी साम्राज्य की स्थापना हुई। उसके उत्तराधिकारी दारा प्रथम, जो 522 से चार सौ छियासी ईसा पूर्व में था, ने सिंधु तथा पंजाब को जीतकर भारत को अपने साम्राज्य का एक प्रांत बना लिया। इस समय भारत का पश्चिमी देशों के साथ व्यापारिक संबंध बढ़ा। दारा के नौसेनाध्यक्ष स्काइलैक्स ने दोनों देशों के बीच एक नए समुद्री मार्ग का पता लगाया। यह लाल सागर से होकर गुजरता था। इससे होकर भारतीय व्यापारी पश्चिमी देशों में गए तथा उन्होंने काफी धन कमाया। पश्चिमोत्तर सीमा से कुछ ईरानी सिक्के मिलते हैं। इनसे भी ईरान के साथ भारतीय व्यापार की पुष्टि हो जाती है। भारतीय व्यापारी ईरान होते हुए मिस्र तथा यूनान तक जाते और व्यापार करते थे। सिकंदर के आक्रमण के बाद भारत तथा यूनान के बीच व्यापारिक संबंध तेज हो गया। क्लासिकल विवरणों से पता चलता है कि भारत में नौकाओं तथा पोतों का निर्माण प्रचुर रूप में होता था, जिनसे होकर व्यापारी पश्चिमी देशों को जाते थे। टालमी के अनुसार भारत के पश्चिमी प्रदेशों से 2000 नौकाओं में लादकर अश्व तथा अन्य पदार्थ नियार्कस भेजे गए थे।
मौर्य युग में भारत ने अभूतपूर्व राजनीतिक एकता का साक्षात्कार किया। इस काल की सुदृढ़ राजनीतिक परिस्थितियों ने व्यापार वाणिज्य की प्रगति में महान योगदान दिया। इस समय भारत का व्यापार सीरिया, मिस्र तथा अन्य पश्चिमी देशों के साथ स्थापित हुआ। यूनानी रोमन लेखक भारत के समुद्री व्यापार का वर्णन करते हैं। एरियन लिखता है कि भारतीय व्यापारी मुक्ता बेचने के लिए यूनान के बाजारों में जाते थे। व्यापारिक पोतों का निर्माण इस काल का एक प्रमुख उद्योग था। अर्थशास्त्र से पता चलता है कि इस समय व्यापारी विदेश जाते थे। नवाध्यक्ष तथा पण्याध्यक्ष नामक अधिकारी विदेश जाने वाले व्यापारियों की देखरेख किया करते थे। विदेशी सार्थवाहों का भी उल्लेख मिलता है, जो उत्तरी पश्चिमी भारत के स्थल मार्गों से व्यापार के लिए आते थे। मौर्य युग में भारत तथा मिस्र के बीच व्यापार उन्नत दशा में था। मिस्र के राजा टोलेमी ने इस व्यापार को प्रोत्साहन देने के लिए तट पर बर्निस नामक एक बंदरगाह बनवाया था। यहाँ से मिस्र के प्रसिद्ध बंदरगाह सिकंदरिया के लिए तीन स्थल मार्ग जाते थे। अशोक के लेखों से पता चलता है कि सीरिया, एशिया माइनर, यूनान, मिस्र आदि देशों के साथ उसके संपर्क थे। इन देशों में उसने अपने धर्म प्रचारक भेजे थे। कहा जा सकता है कि धर्म प्रचार के साथ ही साथ इनके साथ व्यापारिक संबंध भी स्थापित हुए होंगे। अर्थशास्त्र से पता चलता है कि मौर्यों की राजधानी में विदेशी नागरिकों की देखरेख के लिए एक अलग समिति थी। मौर्य साम्राज्य के पतनोपरांत दक्कन में सातवाहनों तथा उत्तर पश्चिम में कुषाणों का मजबूत शासन स्थापित हुआ। इस काल में भारत का मध्य एशिया तथा पश्चिमी देशों, विशेषकर रोम रोम के साथ व्यापारिक संबंध काफ़ी बढ़ गया था। और पिछले वाले वीडियो में हमने भारत और रोम के व्यापारिक संबंधों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त की थी, तो वहाँ पे विस्तृत तौर से आप देखिएगा। तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।